उसने कहा अब इस घड़े को मुझे पकाना है। उसने दो घड़े बनाए थे, वो चाहता था मैं दोनों घड़े को आग लगाकर आवा तैयार करके उसने पकाऊं भट्टी में, और दोनों घड़े लाल हो जाएं, मजबूत हो जाएं कि आदमी एक ठोकर मारी तो टूट ना जाए। बना तो दिया पर पकाना भी तो जरूरी है ना। तो अब जैसे ही वो घड़ों को उठाता है, एक घड़े ने तो चुपचाप से सहमति दे दी कि मैं पकने को तैयार हूँ। उसने घड़ा उठाया, रखा आवे में, पकाया, उसको लाल कर दिया, टन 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 आवाज़ आने लगी क्योंकि पक गया था। कच्चे और पक्के की आवाज़ कैसे रहती है? पक्के की आवाज़ होगी तो टनक से आवाज़ आएगी, खनकती हुई। कच्चे की आवाज़ भद्दे से आवाज़ आएगी, ऐसा लगता है ये पका नहीं है, ये कच्चा है, अपने आप पता चल जाता है। अब देखो, यही मैं ग्रहों का संसार आपको बता रही हूँ और यही मैं शनिदेव जी का निर्माण आपको बता रही हूँ। और ये सबको इससे गुजरना पड़ेगा और गुजरते हैं पर हम समझ नहीं पाते हैं। और हो ना रहे होकर रहती शनि पर यूं ही उंगली उठती। तो मैं आपको ये संकेत दे रही हूँ कि जिस घड़े ने पकने के लिए सहमति दे दी वो कच्चे से पक्का बन गया। अब जिस घड़े ने पकने के लिए सहमति नहीं दी वो कच्चा ही रहा। वो बोला नहीं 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 नहीं, मुझे आग में नहीं तपना है, मुझे डर लगता है आग से, मैं वहाँ जाने वाला नहीं, मेरे हाल पर मुझे छोड़ दो, मैं ऐसा ही भला हूँ। कुम्हार ने क्या किया, पक्के घड़े के बगल में ही कच्चे घड़े को बिठा दिया। ठीक है भाई, नहीं पकना है, तेरी जैसी मर्जी। उठाया, पक्का घड़ा भी रख दिया, साथ में कच्चा घड़ा भी रख दिया, दोनों घड़े एक साथ रख दिए। अब इसके बाद में एक खरीदार आया। खरीदार ने उस पक्के घड़े की कीमत पूछी और उस कच्चे घड़े की भी कीमत पूछी। कुम्हार ने कहा ये कच्चा घड़ा है, ये सस्ते में मिलेगा, ये पक्का घड़ा है, ये थोड़ा महंगा मिलेगा। उसने ठोका बजाया, उसने कहा मुझे तो ये लाल वाला पक्का घड़ा ही चाहिए। तो बोले कच्चा घड़ा क्यों नहीं चाहिए? बोले मैं क्या करूंगा उस कच्चे घड़े को लेकर। बोले आप उसको आधी कीमत में दोगे तो भी मैं क्या करूंगा, वो घर ले जाने तक फूट जाएगा, एक बार पानी भरूंगा तो गल जाएगा, मुझे ये नहीं चाहिए, मुझे तो पक्का ही घड़ा चाहिए। अब उस खरीदार ने, उस सामने वाले आदमी ने पसंद किसको किया? पक्के घड़े को किया, और वो पक्का घड़ा लेके चला गया। अब उसने कहा कि और भी पक्के घड़े साथ में थे, दूसरा पक्का घड़ा ला के रख दिया, क्योंकि वो तो कुम्हार है, उसका तो रोल ही यही है। अब कच्चे घड़े के साथ में पक्का घड़ा रखा हुआ है। रात में बारिश आ गई, तेज बारिश हुई। उस बारिश में जो पक्का घड़ा था वो जैसा था वैसे ही बैठा रहा, कच्चा घड़ा था वो फिर मिट्टी मिल गया। जो कच्चा घड़ा था, तेज बारिश आई, वो बारिश ने घड़े को फिर से मिट्टी में मिला दिया और वो मिट्टी में मिल गया। जो शनि की मार से घबरा गया, जिसने अपने आप को पकाने से इनकार कर दिया, वो मिट्टी से घड़ा तो बना पर फिर से मिट्टी हो गया। और जिसने मार से अपने आप को समझौता कर लिया, उसने कहा ये तो मेरा शिक्षण है, ये तो मेरी तरक्की है, यही तो मेरा सुधार है, यही तो मेरा निर्माण है, इससे क्या घबराना, इसमें से गुजरूंगा तो ही तो मैं आगे बढ़ूंगा। और उसने स्वागत किया उस समय का और उसने कहा कि नहीं, मैं तो इसी के भरोसे आगे बढ़ने वाला हूँ और आगे बढ़ने वाला हूँ। अब वो जो खरीद के ले गया था उस घड़े को, उसने क्या किया, उस घड़े में जल भरा। जल भरने के बाद में उसने देवालय में रखा, कलश स्थापना हो गई। सौभाग्य देखो उस मिट्टी का जो कभी पैरों में रौंदे जाने वाली थी, उसने देवालय के सम्मुख कलश का रूप धारण कर लिया। किसी ने वास्तु पूजन किया तो कलश पूजा कराई। सौभाग्य देखो, कहीं वास्तु प्रवेश हुआ तो कलश सर पे ऊपर रख के महिला चली, कहीं शोभा यात्रा निकली, कहीं धार्मिक कार्य क्षेत्र की तो बहनों ने सर के ऊपर में उसे स्थान दिया। कौन पैरों में रौंदे जाने वाली वो मिट्टी थी। यश कीर्ति पद प्रतिष्ठा कितनी मिली जो सर के ऊपर चढ़कर बैठी है। इतना ही नहीं, हर क्षेत्र में जाके देखो तो उस कलश ने अपना ऐसा वर्चस्व स्थापित कर दिया कि लोगों के लिए वो पूजनीय हो गया। और पूजनीय होने के बाद में एक दिन ऐसा आया कि उसमें ठंडा पानी भरकर लोगों को पिलाने की व्यवस्था की गई। अब ये सारी हिस्ट्री हमारी लाइफ की है। ठंडा पानी भरने के लिए उसको रखा गया, अब पानी उसमें भरा गया, अब पानी भरा गया, इधर वो जो पानी भरने के लिए उसमें जो ठंडा पानी पीने के लिए अब जो लोग उसे यूज कर रहे हैं, एक मिट्टी से बनाया गया मटका, एक मिट्टी से बनाया गया रंजन, कलश, घड़ा, आप जो भी कह लो, वो रखा है, उसमें पानी भरा है और लोग आते हैं उससे ठंडा पानी पीते हैं, ठंडा ठंडा पानी पीते हैं। अब उसे देखने वाला व्यक्ति सोचता है, बड़ा अद्भुत विषय है, देखो लोगों को ये पानी भी ठंडा पिला रहा है, अपने पानी से कंठ को सींच रहा है, लोगों को तृप्त कर रहा है, लोगों को तृप्ति दे रहा है। थी तो वही मिट्टी, और आप पानी पिलाकर लोगों को तृप्ति भी दे रही है। यानी जिस रूप में आप उसे यूज कर रहे हैं, हर रूप में वो कहीं ना कहीं आपके लिए यूजफुल साबित हो रही है। एक ज्ञानी व्यक्ति उससे पूछता है, किससे पूछ रहा है? अब उस मिट्टी से सवाल हो रहा है, उस घड़े से सवाल हो रहा है जिससे ठंडा पानी पिया जा रहा है। उससे पूछता है कि अरे भाई एक बात बता, एक बात बता कि तुम्हारे अंदर में थोड़ा भी अहंकार मुझे नजर नहीं आता, थोड़ा भी मुझे गुरूर नजर नहीं आता। तुम देखो इतना इतना लोगों का कल्याण कर रहे हो, इतने लोगों को ठंडा पानी पिला रहे हो, इतने लोग तुम्हें आके यूज कर रहे हैं, सब कुछ कर रहे हैं, कमाल की बात है, तुम बिल्कुल भी अहंकारी नहीं हो। तो मिट्टी का जो घड़ा है वो क्या जवाब देता है कि मुझे इसलिए अहंकार नहीं है, क्योंकि मैं एक सत्य को समझ चुका हूं। मैं इतनी प्रक्रियाओं से गुजरा हूं, मिट्टी से कलश बनने में और कलश बनकर ठंडा पानी भरकर अपने आप को लोगों को पिलाने में मैं इतनी प्रक्रियाओं से गुजर चुका हूं कि एक सत्य को समझ चुका हूं कि अहंकार मैं कैसे करूं और किस चीज़ का करूं। कि मैं इस सत्य को समझ चुका हूं कि मैं ये घड़ा बनने के पहले भी मिट्टी था और घड़ा बनने के बाद भी मुझे मिट्टी ही हो जाना है। घड़े बनने के बावजूद उसके बाद भी जब ये घड़ा फूट जाएगा तो मैं मिट्टी में ही मिल जाने वाला हूँ। तो जब मेरा जीवन ओनली मिट्टी ही है, मैं मिट्टी ही हूँ, तो फिर मुझे इन सुविधाओं का, इन ऐश्वर्य का, इन सारी संपत्ति का और इन सारी जिंदगी के आगे उतार चढ़ावों का मुझे क्या अहंकार और क्या शिकवा शिकायत, क्योंकि यह सत्य है कि मैं पहले भी मिट्टी था, आगे इस जीवन के बाद भी मुझे मिट्टी ही हो जाना है। तो जिसने अहंकार पर विजय पाली उसने शनि पीड़ा को जीत लिया, उसने शनि कृपा प्राप्त कर ली। अहंकार को ही शनि पीड़ा लगने वाली है, अहंकार ही शनि के कष्ट बनकर जिंदगी में, चाहे वो शरीर के रूप में दिखे, चाहे वो व्यक्ति के मन की पीड़ा में दिखे, चाहे वो धन की पीड़ा में दिखे, चाहे कुटुंब की पीड़ा में दिखे, और जिसने उस पर विजय प्राप्त कर ली, यानी मान लीजिए कि वह व्यक्ति अपनी ज़िंदगी में शनि कृपा पल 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 देखेगा, पल पल पर पाएगा। जब जागे तभी सवेरा, जब हमारी सोच बदल गई उसी दिन से हमें नया सवेरा दिखाई देने लगता। जिस दिन से बीज बो दिया उसी दिन से हम एक अच्छी चीज़ के अच्छी चीज़ के बागवान बनना चालू हो जाते। तो फिर मैं आपको बता रही थी कि शनिदेव जी का जो वर्चस्व है, निर्माण है, और शनिदेव जी की जो उपस्थिति है वो हम कैसे देखते हैं। आज व्यक्ति फैक्ट्री चला रहा है, फैक्ट्री मालिक शनि कृपा से बन गया। अब जो लेबर हैं, जो वर्कर हैं, वो साथ नहीं दे रहे हैं। इसका मतलब है कहीं ना कहीं प्रॉब्लम ऐसी थी जो शनि से कृपा नहीं मिल पाई और शनि देव जी की पीड़ा आप पर चल रही, आपके उस समय चक्र की परिभाषा में आ गई है, और वो लेबर ही आपको जो आपसे रोजी रोटी भरण पोषण लेने वाले थे, आज आपको तकलीफ देने का कारण बने हुए हैं। तो जो निम्न और निम्नतर जीवन स्तर है उसकी मदद करना शनि कृपा प्राप्ति का एक साधन है, और उसको समझ के लेना, उसका भी सत्कार करना, उसको भी सम्मान से देखना, उसके लिए भी भला और अच्छा सोचना, और उसके लिए भी अच्छी योजनाएं बनाना। क्या किया बिरला टाटा डालमिया ने, क्या किया हमारे अंबानी ने, ऐसे छोटे छोटे लोगों को जोड़ा और ऐसे छोटे छोटे लोगों के लिए अच्छी अच्छी योजनाएं बनाई, उनके लिए शेयर फिटिंग किया, उनके लिए मेडिकल के लिए सोचा, उनकी छुट्टियों के लिए सोचा, उनके लिए अच्छे भत्ते के लिए सोचा, अच्छे तरीके से उनका जीवन अच्छा चल सके। जब आप उनके लिए अच्छा सोचेंगे तो आपके लिए वो अच्छा क्यों नहीं सोचेंगे? जब आप उनके लिए कभी अच्छा सोचने के लिए मन में भाव नहीं लाएंगे तो वो भी मालिक और नौकर का ही संबंध बना के चलेगा। और जब आप सोचेंगे कि नहीं, इसने ज़िंदगी के आठ घंटे दस घंटे मेरे लिए दिए हैं, वो समय मेरे लिए दिया है जो कभी लौट के इसको वापस मिलने वाला नहीं है, इतनी बड़ी उपलब्धि मुझे दी है। अरे पैसा तो फिर भी आदमी कमा लेगा, पर जो समय दिया है उसे लौट के वापस तो आदमी कभी पा ही नहीं सकता। उसकी वैल्यू जब आपके हृदय में आ जाएगी, वो शनि देव जी की श्रद्धा देगी, वो शनि देव जी की भक्ति देगी, वो शनि कृपा के बारे न्यारे आपको दिखाएगी। तो आपको ये समझना है कि मुझे करना क्या है जिससे मैं इन लोगों की प्रसन्नता के रूप में शनि कृपा को पाऊंगा। अब लोगों के अंदर बड़ी भारी गलतफहमी है। लोग साउथ के लोग तिरुनल्लार आएंगे, जाएंगे, दर्शन करेंगे। हमारे maharashtra के लोग शिंगणापुर आएंगे, जाएंगे, दर्शन करेंगे। हर शनिवार को भी कई लोग जाएंगे, कई लोग शनि अमावस्या के लिए यात्रा रखेंगे। बहुत सारे क्षेत्र ऐसे हैं जहां लोगों ने एक नियम बना लिया है कि वो हर शनिवार को जाना आना करेंगे, मूर्तियों पर तेल भी चढ़ाएंगे, बहुत सारा दान पुण्य धर्म भी करेंगे, पर वो नहीं करेंगे जो शनिदेव जी आपसे करवाना चाहते हैं, वो नहीं करेंगे जो बदलाव शनिदेव जी आप में देखना चाहते हैं। और उसके बाद कहते हैं कि नहीं, मुझे शनि पीड़ा है और ये पीड़ा के लिए मुझे इतना सब कुछ करना था और मैंने किया, पर उसके बावजूद भी मेरी दशा नहीं सुधरी। तो हमारी दशा हमने खुद ने ऐसी बनाई है, हमारी दुर्दशा भी हमारी खुद की बनाई हुई है। यदि हम सही माने में इस बात को समझ लें कि किस किस रूप में शनि की कृपा छुपी है, तो निश्चित रूप से फिर हमारे बहुत सारे तीर्थ यात्रा ना करने पर भी पुण्य हमें वही मिलेगा जो तीर्थ यात्रा करने वालों को पुण्य मिल रहा है। सुनिश्चित रूप से तीर्थ यात्रा व्यक्ति को चार्ज करती है, आपकी चार्जिंग है वो, क्योंकि उससे आपका समय दान जाता है, श्रमदान जाता है, आपके शरीर में पीड़ा होती है, वो यात्रा करने से आपको ज़िंदगी में कुछ पैसा भी खर्चा करना पड़ सकता है, तो वो सारा जो कुछ है वो सब अंशदान भी उसमें लग जाता है। तो वो यात्रा आपके लिए संचित पुण्य का काम जरूर करती है, पर अकेला वही यात्रा का काम आप करके यदि सोचें कि मेरा पुण्य भरपूर हो गया और अब मेरी हर दशा महादशा सुधर जाएगी, ऐसा नहीं होने वाला। अब मार्ग मिला है तो मार्ग पर चलना भी आपको पड़ेगा कि हाँ, अब जिसमें मुझे शनिदेव जी प्रसन्न नजर आते हैं मुझे वो काम करना पड़ेगा।
तो शनिदेव जी की प्रसन्नता के लिए, शनिदेव जी की प्रसन्नता के लिए आप अब जो करने जा रहे हैं वो क्या करेंगे आप, जो आप शनिदेव जी को रूठने से बचा लेंगे और अति प्रसन्न करेंगे। मैंने आपको सबसे पहले एक बात बताई कि जो आपके अधीनस्थ व्यक्ति हैं, जिन्होंने आपको मदद की है आपके कार्य क्षेत्र को आगे बढ़ाने में, जो कर रहे हैं, चाहे स्टाफ के रूप में, चाहे फैक्ट्री के रूप में, चाहे आपके समाज के रूप में, राष्ट्र के रूप में, जो भी है, जैसा भी है, आपको ऐसा लगता है मैं इसका ऋणी हूँ, ऐसा लगता है कि इससे मेरी हेल्प हुई है, तो आप उसका ऋण कैसे उतारेंगे? आपके अच्छे व्यवहार से, आपका प्रेम देकर, आपका सुख देकर, आपका प्यार देकर, आपकी तारीफ देकर, आपके अंदर में कोई चीज़ ऐसी है जो आप मदद पर उसके आश्वासन से उसको आप तृप्त कर सकते हैं। चिंता नहीं करना, मैं हूँ तेरे साथ, कोई प्रॉब्लम होगी ना तो मुझे बताना। आप एक किसी ज़रूरतमंद को वक्त पर यदि उतनी ही हेल्प कर देते हैं जहां उसके लिए आपकी हेल्प की आवश्यकता होती है, वो शनिदेव जी का किया गया सबसे बड़ा अनुष्ठान है, वो सबसे बड़ा उपचार है। आप जब किसी व्यक्ति को ज़रूरत पड़ने पर साथ देते हैं, जब किसी गरीब का ज़रूरत पड़ने पर हाथ थाम लेते हैं, वो आपका सबसे बड़ा उपचार है। तो आपको ये नहीं सोचना है कि मैंने कितने सारे पंडित जी लोगों को दान दिया है, ये भी नहीं सोचना है कि मैंने विभाश्री दीदी को क्या गिफ्ट दी है, ये भी नहीं सोचना है कि मैंने कितने बड़े-बड़े रत्न पहने हैं और मैंने कितना सारा बहुत सारा अन्नदान किया है, या मैंने बहुत सारे जगह-जगह जाके जगह-जगह जाके भंडारे लगाए हैं, बहुत सारा। नहीं, वो सब एक अलग रिजल्ट देने वाले, एक संचित कर्म इकट्ठे करने वाले, एक पुण्य जमा करने वाले अलग उपचार हैं। पर शनिदेव जी को प्रसन्न करने के लिए ये सब करना आवश्यक नहीं है। शनिदेव जी को प्रसन्न करने के लिए आज किसी के लिए कोई ठिठुर ठिठुर रहा है, उसके पास में आज शॉल और कंबल की जरूरत थी, तो विभाश्री को आपको शॉल उड़ाने से पुण्य नहीं मिलेगा, जो पुण्य उसको एक छोटा सा चादर दे देने से, एक छोटा सा शॉल दे देने से कई गुना ज़्यादा शनि कृपा का हक आप पालेंगे। पर हम करते क्या हैं, हम उसको देना पसंद करते हैं जो हमसे प्रसन्न होकर हमारी तारीफ करे और दुनिया हमारी तारीफ करे और हमारा नाम हो, पर हम उसको देना पसंद नहीं करते हैं जिसको देने पर सिर्फ भगवान और हमारे बीच में कोई मीडिएटर ना हो, सिर्फ भगवान को पता हो कि मैंने इसको दिया और भगवान ने देखा। तो शनि का दान वो दान होता है कि जो सिर्फ आपको पता।